स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में लालकों जंचन से आज की जर्णी है बोहने वाली है लालकों से हावडा के बीच चलने जा रहा ही समर स्पेशल ड्रेन में जिसका ट्रेन नमबर है 050 साथ लालकों हावडा स्पेशल कर रहे है वह लगाया जा रहा है लालकों के प्लैटफॉन नमबर पांच पर लालकों हावडा लालकों हावडा समर स्पेशल ड्रेन नमबर 050 साथ और जब हावडा से आई तो इसका ट्रेन नमबर पांच जीरो पचास उनसट इस ट्रेन की खास बात यह है कि आज यह एक जो है नए रूट से जा रही है वाया पीली बीद महलानी लखीम पूर होकर लालकों से यह ट्रेन प्रतेक ब्रेस्पत्वार को जश ट्रिप के लिए अभी चलाई जा रही है समर स्पेशल के रूट में लालकों से यह ट्रेन चलेगी एक पैंतिस पर और अगले दिन जो है रात में नौ बच कर लगए साड़े नौ बजे यह आवड़ा पहुंचेगी ए ऐस ट्रेन की खास बात यही है कि यह जो है आज एक नए रूट से जायेगी जिस पर अभी तक सवारी गाड़ियां जो है वो नहीं चली है पीली भीत से मेलानी तक का जो रूट है शाहगर तक तक तो जो ट्रेने हैं वो आ रही है एक ट्रेन 056 लेकिन शाहगर से पीलिभीत के बीच में अभी तक सवारी गाड़ी जो है वो नहीं चली है तो ये पहली ट्रेन होगी जो उस रूट से जो है निकलेगी पीलिभीत माला होते हुए पुरनपुर की तरफ और हाव लालकुआ में इसे प्लैटफॉर नुम्बर पांच पर लगया गया है और लालकुआ में जो है जो साइन बोर्ड लगाया है लालकुआ जक्शन का वो तीन लेंग्वेज में एक तो हिंदी दूसरी अंग्रेजी और तीसरी जो है संस्क्रेट में लिखा है लालकुआ जंक् पावर लगाई गई है वह है पीफोर और आप देख सकते हैं लालकुएं जैक्शन का लंगूरी बंदर जो बंदर जो हैं जंगलों में दिखते हैं वह देखिए यहां पर लूप कि पर डिख रहे हैं और उस्टेशन पर देख रहे हैं और उपर क्रॉस बार्स पर रूंग रहे हैं ब क्रफं 69 है सकताट चिछ नाफल ऑ्यायव ए ले बुडरा झांशचिंश पर फशरा सेर्ज नाफल्कूर अचलडि नाफलां चुछंश प przedstaw अक्स 53 है बाल ँडान उक्स प्शिर्श फ्ट्कु थांग थ वह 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 सुका है प्लाइटव मोनबबर चार पर खड़ी हैं कार्ड कोदाम मुंब़ी से आने वाली काडगोदाम को जाने वह वाली इस्पेशल द्रेन काडि सेंट शुमाइञ नौटाचर वह चीए ट्रेन का फांस तो कि अब दो सामने सामने रतन जी जो है वह मुंबई वाली मुंबई काडगुदाम वाली ट्रेन में वापस काडगुदाम जा रहे हैं लालकों एजक्षन जा के ल çok बालकोंwe आसे लाने सेड़ हाज़ काड़– लापसपर 158 वापस में हैंक्षन में हैं, के में हैं कि यह जो दाई तरफ लाइन जा रही है यह जा रही है रुदर्फर सिटी होते हुए रामपुर जेक्शन अभी आगे और इस तरफ है लालिकों की सेंचुरी पेपर मिल कि यह वाली जो लाइन है कि जो दाई तरफ जा रही है मुड़ती हुई यह जा रही है रुदर्फर सिटी होते हुए रामपुर जेक्शन और हमाई ट्रेन जो है वो बोजीप्रा वाली लाइन पर आगे बढ़ते हुए यह उपर की तरफ जो लाइन जा रही है यही है रुदर्फर सिटी वाली लाइन लालकों से निगलने के बाद यह ट्रेन जो है इस इच्छा रुकेगी पंदनगर को स्किप करेगी और कि इच्छा से चलने के बाद इस ट्रेन का लोको रिवर्सल होगा पीलिवीद की तरफ जाएगी उसके बाद है और पीलिवीद से पूरंपुर की तरफ नए रूट पर इस रूट पर अभी तक कोई भी ट्रेन जो है वो नहीं चली है सवारी गाड़ी अभी तक कोई नहीं चलिए माल गाड़े तो फलाल निकल रही है आप कि अब आ ऐसे आप कि अच्छा पर आप कि अच्छा है कि अच्छा आप कि अच्छा आप कि अच्छा आप ट्रेन जो है आप स्किप कर रही है पंतनागर स्टेशन को कि अच्छा आप कि अच्छा कि अच्छा यहां पर जो है चालिस का कॉशन है चालिस क्लोमीडर प्रतिघंटा का पंतनागर में और शायद यहां पर जो सिंगनल है वह रैड है तो इसे रोग दिया है पंतनागर में इसकिप नहीं कर रही पंतनागर में जो है बहुत ही धीमी गती से इसके पिया पंतनागर को इसके बाद आएगा किच्छा किच्छा में इसका इस्टाउप है और किच्छा के बाद यह सीधी भोजीपुरा रुगेगी वहां पर जो इसका लोको रिवर्स होगा प्यूंद जिपनल ग्रीन और जो पीछे एस स्पीड का रेस्टिक्षिन था वह भी आपर रेंड हो गया सामने बूड है थिया अब डिक पी पी साइनबुर्ट का मतलब होता है कि जो पीछे स्पीड रेस्टिक्षिन दिया गया था वो जो है कैंसल हो चुका है यहां अब यहां से नॉर्मल स्पीट में जो ट्रेन है वो चलेगी यह जो बरावर में रोड चलना है यह रोड है बरेली नैनिता लोड यह साथ ही साथ में भोजी परव तक इसे साथ ही आएगा और पुजर नगर तक यह फ्रेन के ट्रेक के साथ यह जाता है कि इस ट्रेंज को जो है नया अलेजबी रेक मिला है तो अबीद अबलाल साथ सुत्रा है लेकिन स्पीशा जो है वो थोड़ा सा घंदा है जार मैं यह आत्रा कर रहा हूं स्क्लीपर क्लास में इसमें 3rd AC के भी कोशेश हैं और 1st AC का भी कोशेश हैं किछ्छा रेलवी इस्टेशन जो है वो आने वाला है अबी गोड़ी दे रहे है किछ्छा इस्टेशन पहुंच रही है किछ्छा में जा रही है किछ्छा में इस तरफ जो है मालगाड़ी घड़ी है डब्लुड़ी फोड़ी के साथ रोजा चड़ का ज़क्त कोशेशब द्धेशन आप ज़क्त कोशा है देशन और प्रशंज बॉलिक्त काँशा है अब ख्लाफ किछ्शा देशन सुस्क्त है यहां पर शायद कुछ लोग इसे बोर्ड करेंगे किच्छा इस्टेशन पर यहां बेल्डिंग काम चरला है तो यहां पर सब अस्त भी अस्त है किच्छा में किच्छा से उग्या डिपाच्छा किच्छा से बहुत सारे लोगों ने बोर्ड किया है ट्रेन में किच्छा का एंजी टाइम का बोर्ड जो अभी भी लगा है पत्थर से बना हुआ कि डाउन Administration चाझचा झाहते लाःत Having अभ तο में, अभी में किच्छा यहां। प्रड़ कर 계ँ जाई में स्क्षा करें ड्रोड़ी, कि अमें धंग एंग किच्छा झाल में किच्छां जपक्ते वो यहां ताम स्क्रूपнуवां तांस करली स जग्षाँ किसा से निकल पिछा रेलेश्टेसन से निकलने के बाद जो है गोला रिवर आएगी किसा से निकलने के बाद गोला रिवराती है गोला रिवर से पहले जो है prepared के जो वहाई तरफ मुटती है और जैसे ही ब्रिज ख्रास करेगी वैसे ओर्म्मर het जाएगी तो यहां पर एस कर जो है वो हो जाता है कि आप कि अब कि अब कि यह गोजा रिवर का ब्रिज जो है वो फ्रॉस कर रहे है ट्रेंब अब जी टाइम का ब्रिज देखिये अब इसके लर खड़े हैं और नदी में इस टाइम जो है पानी ब्रॉस कि नहीं नहीं है आर इसके टाइम पर इसके नदी में पानी जो है बहुत होता है और ब्रिज से निकलने के बाद बोला रिगड़के तुरंज ट्रेन है वो राइट में मुड़ जाती है यह गरावर में दरेजी नहीं काल रोड यह जो है प्रेन के साथ ही साथ चलता रहेगा बोजीपुरा तक बोजीपुरा के बाद जो है रिवर्सल हो जाएगा इस च्रेंट का पेरे चली जाएगी फीली मीच की दिशाने कि अब ट्रेन जो है अपनी मैक्समेम स्पीड में चल रही है और यह 110 किलोमेटर पर दिवेंटा पर और 282 को लग रहा है जिसके प्रेगी फुल स्पीड में बहेड़ी स्टेशन पर जो है डबल यलो सिंगल जो इसे मिला है तो इस स्पीड में तो इसकिप नहीं करेगी कि अबलो। बहेरी में भी स्पीड में इसकिप कर रही है कि संट में अशके साथ कि अप्रेंजों स्किप करेगी रिचा रोड हाल्ट को इसके बाद देवरणिया स्टेशन आएगा वहां देखेंगे ट्रेंजों है कि इसके करती है देवरणिया को कि लाल देवरणिया में तो ग्रीम सिंगनल है अब करेंगे अन्यवार वक रेखेंगे यहां में लागफिया द। प्रिप्ट रेली वहान में लिखरी एंट अज से क्रिख रालाय सकत है और की एंटेशने हो जुएं कि है निहान में कुछ Дेवरनी है कि की इसकेप हो बेन है अब आएगा आटा माटा हॉल्ट आटा माटा हॉल्ट मीटरगेज के ट्रैंग में यह स्टेशन वावरता था ब्रॉडगेज में से हॉल्ट बना दिया आट फ्रेंच सीथी रुकेगी बजीपरा में यहीं से इस्ट्रेंड का जो है रिवर्सल होगा जो इसका इंजन है वो फीछे की तरफ पर आ दिया जाएगा और यह फीलिवीट वाली लाइन की तरफ जो है चली जाएगी यह वाली जो लाइन है यह आ रही है पिलिवीक की तरफ से इधर ही जो हमारी ट्रेन है वह जाएगी वापत प्लाटफोन नंबर दो पर मस्ती हुए प्लाटफोन की तरफ से एक लाइन तरफ से हम लोग आ रहे हैं लालकों की तरफ से और सीदी लाइन जो है वह चली जाती है इस जन्नगर की तरफ यहां पर स्ट्रिंग का जो है तीस मिनिट का स्टाप है क्योंकि यहां पर लोको जो है रिवर्स होगा तो उसमें जो है टाइम लगेगा बोजी परा जक्शन पर जो है वो ट्रेन हमारी खड़ी है और यहां पर जो है अब लोको जो है रिवर्स किया जाएगा पीछे की डारेक्शन में लगेगा पहले जब यहां पर छोटी लाइन की टाइम पर आते थे तो केवल लाइन इताल एक्सप्रेस जो है यहां से जाती थी लोको लिवर्स होकर लालकुआ की तरफ वही इकलौती ट्रेन थी जिसका यहां पर लोको लिवर्स होता था उसके बाद यह बड़ी लाइन की पहली ट् बोजीपरा से रिवर्स होकर पीलिभीत की तरफ जाएगी लोको जो यहां पर डी अटेच किया जा रहा है और रिवर्स करके जो है अपोजीट डियरेक्शन में यहां पर लगाया जाएगा इसे और हमाई ट्रेन जो है वो प्लैटफॉन नमबर दो पर आई है और ग्रीवीस जाने वाली ट्रेन का जो है लिए दिफार हो रहा है यहां पर इसके बाद जो लोकों को ट्रक्ति इनल त्रक्षा किआ जाएगा यह भोजीपरा जायेगा और लोकों को जो शंटिक सिंगनल है वो दिया जाएगा इसके डिपार जोने के बाद यह हुआ है जो जो कि लेकिन अभी से शंटिक सिंगनल नहीं मिला है क्योंकि इस पाम में अभी ट्रेन जा रही है बरेली सेटी की तरफ लोकोमोटिव जो है वो अबजार आये संटिक के लिए और इसके बाद से अपोजिट डिरेक्शन में जो है लगाया जाएगा ट्रेन में फिर ट्रेन जाएगी पीलिवीर की तरफ लोकोमोटिव जो है वो दिवर्स होके पीलिवी स्राइड आ चुका है अब इससे लगाया जाएगा हम भी देखके आए तका है अब है अब है अब है अब है अब है कभी जो वाइडियम फोर है वो यहां पर लोको रिवर्स करा करता था नहीं ताल एक्स्प्रेस में अब है अब है अब है अब है जो लोको को है वो अपोजिट डिरेक्शन में लगाया जा रहा है और लोको मोटिव जो है वो अपोजिट डिरेक्शन में अटेच किया जा रहा है और लोको रिवर्स को देखने के लिए देखिए बहुत सारी बीड़ जो है वो यहां पर इकटी हो गई है और यहां उपर जो है वो जा रहा है नैनी ताल बरेली कि यहां पर लोको मोटिव को कपल करने में सायद कोई दिक्कत आ रही है काफी टाइम हो गया यहां पर काफी पुर्वादी में इसके बाद शायद इसे डिपार्चर दिया जाए यहां नहीं जो से जो आए पर अब थे कि भोजी पराँ से डिपार्चर पर शेंगर जो है वो में चुगाए ज़िए भोजीपुरा से जो डिपार्चर है वह हो चुका है काफी देर लग गई यहां पर शंटिंग में और लोको को कपल होने में तो अब ट्रेंज हो है यहां से पहली बार लोका रिवर्स होगे पीडीबीट की तरफ जा रही है अब यह सीधे यहां से पीडीबी तरुकेगी उसके बाद इसका इस्टाब होगा पूरण पूर जो की एकदम से नया रूट है पहली सवारी गाड़ी जो है उस रूट पर जा रही है भोजीपरा से हम लोग आए थे बाई तरफ से अब यहां से जाएंगे पीछे की तरफ दाई की दाई तरफ के लिए ट्रेन जो है यहां से मुड़ जाएगी पीलिभीत वाले ट्रैक पर और दाई तरफ यहां पर एक बहुत खूबसूरत सा जो कर्व है वो आएगा यह जो ट्रेन है वो आई थी इस वाले ट्रैक से बाई तरफ से और अब यहां से मुड़ जाएगी दाई तरफ अब यह ट्रेन यहां से मुड़ रही है दाई तरफ और इस वाले ट्रैक से जो है यह ट्रेन आई थी लाल पाहला ट्रैक यह वो खूबसूरत सा करफ पर यहां पर भी स्पीड का जो कॉशन है क्योंकि यहां पर जो करव है वह बहुत शार्प है आई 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 आ रम आई क्सुड़त आई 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 किस्टेश और यदान सुख़नाा यदयों! किस्टेब नन्र हुवां का स्क्षाओता CiO postset कि इस का कॉशन यहां पर 30 km प्रतिगंटा का यह देख यह बोर्ड लगा हुआ है यहां पर अब यहां से चलने के बाद ट्रेन सीधा जो पीली भीत में रुकेगी कि बीच में जो इस्टेसन आएंगे सेखल और विजोरिया उन्हें स्किप करेगी कि यहां पर एमर्जेंसी ब्रेक लागा कर जो है रोका गया है आगे किसी वील में जो है दुआ निकल ला रहा हुआ कि अगर जो बैठ जो यहां पर जो ब्रेक पैड़ है सायद वो हीट हो गया होगा करें खड़ी है डिबनापूर और सेथल के बीच में और यहां पर जो इसलार कोच है इसके ब्रेक पैड़ जो है वो शायद चिपक रहते हैं तो वहीं पर जो आग लगड़ी थी कि यहां पर सभी लोग मदद कर रहे हैं जो आग है वो लगई यह भी भी ज्यादा हीट हो गया यहां पर वील जो है पानी टाल कर दो है ब्रेक पर ठंड़े के जाएं अब प्रेंट अब अब ट्रेंट जो है यहां से दुबारा चली है कि शायद यहां से अब अब ही सेफल से पीछे ही है ट्रेंट यहां सेफल वो है इसकिप करेंगि अब अब हैं इसक्पर पार में कि अब हैं इसक्पर और हुआं कर दो क्यांता है यहां आप कर अब कर दो कर दो कि विजोरिया पांच रही है ट्वेन और यह सिंग्गिया चोटी सी नभी है इसका ब्रेज है कि मेल लाइन पर यहां पर जो है मालगाड़ी खड़ी है तो इससे जो है प्लैटफ़ॉन नुम्बर दो की लूप लाइन से जो है वो निकाला जाएगा मेल लाइन पर मालगाड़ी खड़ी है तो प्लैटफ़ॉन मर दो की लूप लाइन से धीरे धीरे से निकाला जा रहा बिजा दिया से बिजारी हा बिजा रहा है वोट प्रेजरी आप इसके बाद आएगा शाही, शाही में भी इसकित करेगी और पिर लालोडी घड़ा हल्ट और इसके बाद पीली भीड करे टुछा मुभण हैं वो rocky deberैफ ज बादे, यद यदो जेना सब। करेंग जड़ा हते नचे रगा हैं क्तुर ओाद हैं लाद 시ढeur सूड़ू crear चल शाही इसकता बालोड़ कि वे टलु़न फ़ाही गादे रसके टूबड़ Buffett Lengy कि यह लोड़ी खेटा हाल्ट से जो है वो इसके पर चुकी है ट्रेन और आपने जो उपर आप लोगो रोड दिख रहा है यह रोड जो है फीली बीच से सतार गंज की तरफ जाता है कि इसके बाद आएगा देवा रिवर का बिष्ट और पिर ट्रेन पहुंच आएगी पिली बीच कि यहां पर भी थोड़ा सब कॉशन है करब पर इस पीड का तो इस पीड जो है थोड़ी सी कम कर दी गई है इस करब के बाद जो है देवा नदी का बिष्ट आ जाएगा जाएगा वार सामने है देवानदी का बिष्ट सामने हैए इसलिफान नदी का बिष्ट के मुंदी अ जाएगा बिष्ट आएगी जिफेक का बिष्ट आ Warszawa पारी नहीं है पुछ पारी नहीं है पारी जोपी नहीं है और इसको क्रॉस करते ही तुरंज है फीली भी दिक्टेशन आ जाएगा ट्रेंज वह फ्लैट्फरम नंबर एक पर जा रही है अट कि एलिवी जेक्ट्शन पहुंच रही है प्लेट पाम एक पर या एक नंबर पर जा रही है ट्रेंट और पीली भीत के बाद ये पहली बार जो है पूरनपुर वाले रूट पर जो है कोई सवारी गाड़ी जाएगी और हम जो इस ट्रेंड में जर्नी कर रहे हैं लालकों अजेक्शन से पूरन पूर तक पीली भी पहुंच रही है और इस तरह खड़ी है मानस खंड एक्सप्रेस पीली भी इस्टेक्शन पर भी बहुत सारी भीड़ है शायद लोग इस ट्रेंड में बोर्ड करें यहां पर पीली भी से डिपार्चर जो हो चुका है और पहली बार कोई ट्रेंड जो है वो पीली भी से पूरन पूर की तरफ जा रही है सवारी गाड़ी पहली लेकिन पांच बेजे यहां से ट्रेंड जो है वो निकल ली है पीली भी जट्सन से जो बाई तरफ ट्रेक जा रहा है यह ट्रेक जाता है और यहां से सीधा ट्रेक जाता है पूरनपूर मेलानी वाली लाइन यह ट्रेक जाता है टनेपूर की तरफ और सबसे बड़ी हैरानी की बात यह है कि पहली ट्रेन जो है वो इस एक्षन पर जारी है सवारी गाड़ी और द्यूरी हाल्ट और माला इस्टेशन और उसके बार संदई हाल्ट यह तीन जो इस्टेशन है यह बिल्कुल नए है जिन पर पहली सवारी गाड़ी जा रही है और तीनों इस्टेशन पर जो है ये ट्रेन जो है नहीं रुखेगी ना दियुरी ना माला और ना संदी ना के शार गाड़ी फिलाल अभी धीरे-धीरे ही जा रही है आगे आएगा संडापुल संडापुल जो है वह आ रहा है संडाप्रिज नंबर 325 यहां आए हैं बहुत बार मोटर साइकल से जब यह बन रहा था है यह जो है अब आप ट्रेंगी जो वह थोड़ी सी बड़ी है और द्यूरी हाल्ट जो है वह आने वाला है पहली ही ट्रेंग जा रही है और द्यूरी हाल्ट पर नहीं रुकेगी मैं यह ट्रेक है तो धूल जो है वह बहुत उट रही है द्यूरी हाल्ट पर द्यूरी हाल्ट स्किप कर रही है द्यूरी हाल्ट स्किप कर रही है द्यूरी हाल्ट निकल गया इसके बाद आएगा माला रेलवे स्टेशन और फिर ट्रेंज ली जाएगी माला जंगल में कटना जदी कब रेज आ रहा है अब और उसके बाद ट्रेंज जो है माला रेलवे स्टेशन को स्किप करेगी माला से पहले ही जो है बीस किलो मेटर प्रतिघंटा का कॉशन आएगा और सामने आप लोगों दिख रहा होगा माला रेलवे स्टेशन माला रेलवे स्टेशन पहुंच रिए ट्रेंज और यहां बीस किलो मेटर प्रतिघंटा का जो कॉशन है वो है यहां पर और यह पूरे जंगल में रहेगा संदे ही होल्ट के बाद यह कॉशन जो है वो खतम होगा और यहां पर अब पूरे जंगल में ट्रेंज जो है वो बीस किलो मेटर प्रतिघंटा की स्पीड में चलेगी पीलिवीद की तरफ से पहली सवारी गाड़ी माला रेलवे स्टेशन को स्किप कर रही है सबसे ताज़ु की बात यही है कि पहली सवारी गाड़ी है और इस स्टेशन पर रूख नहीं रही है यह सामर स्पेशल है लेकिन फिर वी जो पहली ट्रेन रूट पर चलती है तो उसे सभी स्टेशन पर स्टाप दिया जाना चाहिए माला का खूपसूरत रेल्वे स्टेशन जहां हम लोग बाइक से बहुत बार आये हैं जो लोग पहले से मेरे वीडियो देखते हैं उन लोगों को पता होगा माला में एसम कॉसल जी जो है और ग्रीन फ्लैग दिखा कर जो है कि वह इसे रवाना कर रहे हैं कि माला रेल्वे स्टेशन से ट्रेन निगल के जो है अब वो पीलिविट टाइगा रिजर्व के फॉरेस्ट में जाती हुई पूरे जंगल में ट्रेन जो है वो बीस किलोमेटर प्रति घंटा की दफ्तार से चलेगी और इसके बाद आएगा माला नजी का ब्रिज और फिर आएगा संदही हॉल्ट संदही हॉल्ट को भी स्किप करेगी फिर शाहगड आएगा उसे भी स्किप करेगी कि अगल है पुछ दो अग्जश अविय हूाआ कि यह जंगली जानबरों के जाने के लिए जो है वो पासिंग दी गई है ट्रैक के उपर से जंगल के अंदर से 20 किलोमेटर फिरतिगंटा की रफ्तार से जो कौशन दिया गया है यह बहुत अच्छी चीज है वर नजीवों के लिए और आगे आ रहा है माला नदी का ब्रिज सामने आप लोगों को मौर भी एक दिख रहा होगा नीचे जाता हुआ यह 248 पर ब्रिज नंबर 312 पहला अंडर पास जंगल के अंदर वर ने जीवों के निकलने के लिए और सामने है माला नदी का ब्रिज माला रिवर ब्रिज नंबर 311 गया ता यह दूसरा अंटरपास जंगल के अंदर और अब ट्रेन जो है वो लगबग 8 किलोमेटर के लिए जो है वो 20 किलोमेटर प्रतिघंटा की रफतार से चलेगी पूरे जंगल में और जंगल से निकलते ही संदी होल्ड को स्किप करेगी तरह सक bandits स्किराव। यह अब इस उर्व पर जो है तीन संमर अस्पेशल ड्रैन है कि वो दे दी गई है एक ट्रेन जो है वो लाल्कों से अवरा जिसमें में जा रहे हैं और यह द्idoydfly माय दौ जो रामनगर वाली जो रामनगर के लिए ट्रैन पोर्फिक जायई गई हैं आर भट है लगभग 30 क्रेन ऑसके वाज शायद कोई ट्रैन जो है इनमें से पर्मनेंट है और इधर आपको मॉर जो है वह दिख रहा होगा पेड़ के पीछे चला गया यह है तो वन्य जी बहुल शेत रहे हैं पीलिबी टाइगा रिजर यह देखिए इस तरफ जो है मॉर कि यह रहां मॉर कि यह शायद चौथा यह पांचमा अंडर पास जो है वह आ रहा है कि ब्रेज नंबर 308 कि अच्छी जो है जंगल की वह बहुत अच्छी है चेडियों की चहचार्ट की आवाज भी सायद आप लोग को सुनाई दे रहे होगी सबसे अच्छी चीज यही है कि ट्रेन जो जा रही है लुट जन लोगों ने इस रूर पे मेंटर के सफर गया है उनलों को पता होगा कि ब्रगेज के टाइम पे जो है जंगल में ट्रेन जो है फूल स्वीड में जाती थी सायद 70 से 80 की स्वीड में तो आप जो जरनी है वह में ज्याद आच्छी हूगी क्योंकि ट्रेन जो है अब अब लोग पहुंच रहे हैं 244 किलोमेटर पर और जो माला इस्टेशन है वह 250 पर है तो लगबख 6 किलोमेटर आ चुके हैं माला इस्टेशन से और अब जो है जंगल लगबख खतम होने जा रहा है और संदही होल्ट जो है वह आने वाला है लेकिन यह जो कौशन है 20 किलोमेटर प्रतिगंटा का वह संदही होल्ट के थोड़ा सा 100 या 200 मीटर आगे जो है खतम होता है अब जो जंगल है वो बाई तरफ तो खतम हो गया है लेकिन दाई तरफ जंगल है वो खतम होगा संदही होल्ट की जो नहर आती है उससे पहले प्रेंब जंगल से बाहर निकल चुकी है और सामने आ रहा है संदही होल्ट सामने आ रहा है संदही होल्ट और संदही होल्ट से पहले निगोई ब्रांच जो नहर एक और उसका ब्रेज आएगा पिर आएगा संदेई होल्ड और संदेई होल्ड को भी स्किप करेगी यह निगोई ब्रांच नहर और संदेई से पहले आ रही एल्सी और इस एल्सी पर जो है वह बहुत ही कुर्सूरत पेंटिंग जो है वह बनाई गई है पीछे से इंजन आ रहा है ट्रेन आ रही है और जो टाइगर है वह ट्रैक क्रॉस कर रहा है और अब ट्रेन जो है वह संदेई हॉल्ड को इसकिप करेगी दीरे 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 संदेई हॉल्ड अब यहां से थोड़ा आगे जो है वह कॉशन जो है बीच किलोमेटर फ्रती घंटा का घतम हो जाएगा और ट्रेन जो है वह अपनी नॉर्मल स्कीट से जो है वह चलेगी ऑफेज्ट के बाद जो है वह बोर्ड आता आए वो यहीं से जो कौशन है वह खतम हो जाएगा और इस पीड जो है बढ़ जाएगी यहंसे जैंगे यह बूर्ड आ रहा है आगे ग्रेंगा और इस पीड रेक्स्क्शन जो है वह यहां पर तो कि फतम हो जा रहे हृत है अफ़न अपनी नार्मल स्पीड मीन फ्रसरा और शाग्र के वापस्ब तको ना तक जो तक ऑगको पता हुगा आप लोगों को पता होगा लाल आ रहा है सागड इस्टेशन पहली बार कोई ट्रेम जो सवारी गाड़ी सागड स्किप कर रही है मुली बार कोई मुली करें चक्राश्सेंर रही है तोजमेरी लाल कि दोट बार आ उपता वहारा सवारी रही है लाल भाल लाल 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 कि अज़ागर से निकलते ही आएगा हर्दोई ब्रांच नहर का ब्रेज और उससे पहले हर्दोई नहर दो नहरों का ब्रेज आएगा उसके बाद गोमती नदी का ब्रेज आएगा और फिर ट्रेंज वह प्रसाथफुर को स्किप करेंगी हर्दोई नहर और अप्तुरंती आजाएगा हर्दोई ब्रांच नहर का ब्रेज और इसके बाद आएगा गोमती नदी का ब्रेज यह गोमती नदी यहां पर किम्ती चोटी है पार अहर भी स्कीप करेंगी रजा है अब परसाथफुर को स्किप करेंगी आभ आघ रहा है परसाथफुर होल्ट पहली बार को स्कीप कर रही है यहां पर एक ही ट्रेन आती है अभी जीरो पचाश का सी तक दो जक्सन से शागड़ जाने वाली और आज ये पहली ट्रेन हो जाएगी जो पीलवीत की तरफ से तुरंपर पहुंचेगी ये नादिया गाउं जो तुरंपर से पहले बढ़ता है प्रेज जो यह वह फॉलिगन प्रेज पहुंच रही है पूरण पूर पॉलिगन सिग्नल प्लैटवान नमबर एक पर और जो 056 है वह शायद यहां से जा चुकी होगी अब आ रही है माधताना लेवल क्रॉसिंग और उसके बाद आजएगा पूरण पूरेशिए नहीं मादर टंडा लेवल क्रॉसिंग यहां पर एक चोठा संतारप और उसके बार ट्रेन पहुंच जाएगी पूरान पूर इस्टेशन पर और यह जो सीधे हाथ पर बिल्ड़ ही दिख रही है यह है कि टावर वेगन शेड़ पहली बार जो है वो पई ट्रेन पीलिबीत की तरफ से सवारी गाड़ी पूरान पुरा रही है कि अ कि अ कि अ कि अ गया है कि अ हुआ कि कि कुवरंपुर में ट्रेन पहुंच रही है प्लैटफॉन नमर एक पर और उम्मीद है यहां से बहुत सारे लोग जो है वो बोर्ड करेंगे और हमारी जर्नी जो है वो यहीं पर खत्म हो जाएगी जो ही जो है अधिक आगाना है और और पीछे रहां अगे बहुत से लोग आहें पूरन पर इस लिपर कि देखने वाले लोग ज्यादा लग रहे हैं और यहां पर ट्रेन को बोर्ड करने वाले लोग कम लग रहे हैं पूरनपुर से डिपारचार पहली ट्रेन हावडा के लिए कि देखने हावड़क पूर्ड लोग हैं तंवज लोग रहा हैं इसलिए टाइसा आराद